पावर स्टार पवन सिंग जी के साथ पहली फिल्म थी, क्या आगे भी आप पावर स्टार पवन सिंग जी के साथ फिल्म करेंगे? मुड बनने में तो टाइम लगता है और जब मुड बन जाता है तो एवरी थिंग डू इट नमस्कार आप देख रहे हैं लीड नियूज मैं हूँ गोडी संकर मैं इस बक्त मुंबई में हूँ और आज जो हमारे सक्स है हमारे साथ जो सक्स है इनका मैं नाम बता दू राम सर्मा जी है जी हां जिन्होंने भोजपूरी के सूपर स्टार पावर स्टार पवन सिंग जी का फिल्म हमार सौविमान को प्रिड्यूज किया है सर बहुत-बहुत स्वागत है आपका लीड नियूज में रहो के भी बहुत स्वागत वा लीड नियूज और दर्सक के देखे वार जो भी देखा तनी सब को इसे चैनल को खूब प्यार दिया और आशिरवात दिया भाया र विदेश में पोलेंड में रहता हूं 27 साल से रहता नए आप sih मांटे सेंन 2 प्यार करता निंए कि पूरे जो भी विहार से कि जो कल्च्र है जो मेरे हम वं वीदेश में भी सकते हैं करते रहते हैं सबसे पहले Это 20 कि आ Fiwn पावर श्टार्ट you जिसे कई से जूरल मानिए यह हमार दर्सक के बताई हम दोनों के प्यार बड़े भाई छोट भाई की तरह है और हमेशा बनल रहे यही रहे और हमेशा अपस में दुख सुक में हमेशा रहते हैं को हार्दिक बधाई क्योंकि आपने भोजपूरी के सूपर स्टार पावर स्ट साथ एक बहुत ही सांदार फिल्म किये हैं जो हमार सविमान जिसका नाम है कब रिलीज हो रही है यह रिलीज डेट हमने जो बिहार यूपी का जो महा पर्व है पुरे हिंदुस्तान का जो पर्व है छट पर के सूब अपसर पर 28 अक्टूबर को हम यह रिलीज करेंगे उस दिन खाड़ना उपवास है तो कुछ तीस तारीकों भी परदर्शित होगी लेकिन हम इने 28 अक्टूबर को ही डेट इसको लॉंच किया है सर इस फिल्म में आप भी नजार आ रहे हैं पावर स्टार पवन सिंग जी के बड़े भाई का किरदार निवा रहे हैं क्या कुछ कहना चाहते हैं हाँ मैं इस फिल्म में उनके बड़े भाई का किरदार निभा रहा हूं और एक जमिदार का रोल है मेरा ठाकूर का रोल है और गाउं का मुख्या होता हूं उस गाउं का और उनके साथ काम करने में बहुत मुझे मज़ा आया और हम लोग सेट पर एक दुसरे से जैसे बढ़ चोट बाई का प्यार होता है बहुत अच्छा मिला अच्छा पावन सिंग जी से कब जुड़े आप पवन जी से मैं 2021 में ही जुड़ा फरवरी से ही जब मैं फिल्म के बारे में बातचीत हुआ तो तभी से आज तक जुड़ा हूं और आगे भी जुड़ा रहूंगा कितने पैसे लिए थे पावन सिंग जी इस फिल्म करने के लिए यह सब तो अंदर बात होती है फिर कभी बताएंगे इसके बारे में लेकिन पैसा उनके लाइफ में अमयत नहीं है आपको पता है दिल के राजा है शेर है पूरा और पैसे के मामले में वह कुछ तो चाहे आज तो एक दिन में क्लोर रुपय कमा सकते हैं उनके लिए हमेतनी है पैसे का यह फिल्म आपकी पावर स्टार पवन सिंग जी के साथ पहली फिल्म थी क्या आगे भी आप पावर स्टार पवन सिंग जी के साथ फिल्म करेंगे हाँ सियोर करेंगे और हमारी बात हो चुकी है कर्यू है जिसको कहते है पावर इस्टार पावर ही है तो हमं जन्वरी में हम कहीं सख बताएंगे हैं जल्दी बताएंगे आप है मैं हमार सब्सक्रा और कि इस वहालó किया है हमार स्वाहिमान नाम तो स्वाहिमान है तो स्वाहिमान हमेशा हर आदम में स्वाहिमान होना चाहिए और डायले कही है कि हल चली तो कले चली कोई माय के लाल पैदा नहीं कि जो रोक सके यह डायलोग जब हमारे खेट पर कबजा नहीं होने देता है विलन ग्रूप तो उसी सम लोग आज टेलर में देखे होंगे और काफी वाइरल हो रहा है चारो तरफ बीदेशों में भी काफी इवन इरोप में पाकिस्तान में भी लोग इसको देख रहे हैं और अच्छा रिस्पोंस देरे इसको आप 2021 में पावर स्टार पवन सिंग जी के साथ जूरे थे और इतनी ह कहरा दोस्ती कैसे हो गई आप दोनों में बहुत ही हर बार जोड़ी नजर आती है सर को पे भी देखने को मिलती है देकि उनका सुभाव ऐसा है कि दिल के राजा है और हमारी छबी इस इंडस्ट्री में ऐसा रहा कि मैं एक एनराई विदेश से होकर यहां जुड़ा तो उन से गया और गहराते गया और और गहरा होगा और प्यार हम भी उनके साथ हमेशा बड़े भाई के तरह ही पेश होता हूं बहुत इजद समान देते हैं एक डायलोग है पवन सिंग जी का मूड बनने में टाइम लगता है मैं चाहता हूं कि वह आपके मूँ से हो जाए है वह नहीं वह तो बात सही है डायलोग को बोलता है कि बेटा मूड बनने में तो टाइम लगता है और जब मूड बन जाता है तो एवरी थिंग डू इट जैसे पवन जी कुछ भी कहें वो कर सकते हैं और करने में शक्चम है वह उनकी जो ताजगी है जो देखने में जो उनका ज पावर च्टार पवन सिंग जी गाईकी से शुरुवात किये थे और आज भोजपुड़ी के सबसे बरे सितारों में गिनती आते हैं पावर च्टार पवन सिंग जी तो उनके गाईकी को लेके आप क्या कुछ कहना चाहते हैं तो यह एक बिहार के माटी का लाल जो एक आरा स अधित्र जनके बाता है को बने ऐसे मां ज हनोंने पादा कि आ अशिर्वाज रह ँनके लिए कि य備 हुआ निका पर aumentar पूरा इंको प्लोंगों को मिलता है और अभी बता दूँ कि इनका लॉली पॉप टू सौंग जल्दी आने वाला है तो इसके लिए मैं उनको पहले सही सुप काम ना है सुनने में आया है कि लॉली पॉप टू गाने में बॉलिवुड की सबसे बरी हिरोहिन सन्नी लियोन काम कर रही है हाँ दिखिए अब जल्दी पता लग जाएगा आप लोगों को कि कौन काम करेंगी मुझे इसके बारे में उतनी जानकारी नहीं है लेकिन जदी ऐसा बात है तो उनके लिए सन्नी लियोन का एक से एक होली बूट के भी आ सकती है आज से कुछी महीना पहले पावर स्टार पवन सिंग जी का सोप पतना में था जिसमें उन्होंने लाइव स्टेज सोपे कहा था मैं उसको भी न चाओंगा भोजपूरी में जिसकी आपने कल्पना भी नहीं की होगी और आज कहीं न कहीं वो चीज घुर फिर के आ रही है क्या कुछ कहना चाहते हैं के साथ जब जोड़ी नजर आएगी तो एक सूपर हिस्ट ब्लास्ट होगा यह सौंग लॉलीपप टू सर आप भोजपूरी से जुर गया है तो एक सवाल मैं यह भी पूछी लेता हूं कि भोजपूरी में आपका सबसे फैवरेट सिंगर कौन है देखिए भोजपूरी में परताबगड़ पर जब दूसरी फिल्म का लॉंच कर रहे थे नहीं इंडिया तो उस समय भी मेरी वाइफ थी और उसने भी बोले था कि पवजपूरी पिक्चर बनाओंगा तो मैं अपने पैसे से बनाओंगा आपके लिए तो फैन फ्लोइंग उनका तो हर जगा है कितना अच्छा लगता है जो पूड़ा फैमली पावर स्टार पवन सिंग जी के फैन हो और आप उस फिल्म को प्रिड्यूस करके आप उस फिल्म में खुद नजर आ रहे हैं पावर स्टार पवन सिंग जी के भाई का किरदार नवार नवाजा जा रहा है तो क्या कुछ लगता है भाइया इस तरह करिए इस तरह करिए तो एक बहुत मन में खूस होता और लगता है कि इनके साथ और कुछ बड़ा काम किया जाए और इसलिए मैंने बोजपूरी देखिए मैं फिल्म कमाने के लिए नहीं आया हूं बगवान के बास मेरी विजनेस विदेशों में है तो मैं ज कुछ लोग हैं जो कहते हैं कि पवन सिंग जी घमंडी है ऐसे उसे बहुत सारे चीज उन पर आरोप लगते हैं आप 2021 से आपकी जोड़ी बहुत ही ज्यादा नजदीकी है आप दोनों में तो मैं चाहता हूं कि पवन सिंग जी कैसे हैं आप हमारे दर्सकों को बताईए इसको इस वीडियो को पावर स्टार पवांd सिंग जी देख रहा है तो उनके लिए कि आपका क्या मैसेज रहेगा छोटा साम मैं पवंजी से ही कहूंगा कि इसी तरह आप दिन दुना चार चौजना हमेशा बढ़ते रहें और लोगों को अच्छे से अच्छे गाना देते रहें और भगवान के मेरा ये मेरे तरफ से ही है प्रातना कि आप खूब आगे बढ़ और हमारे साथ भी फिल्म करें हमारे साथ तो Φो फिल्म करेंगे और इसमें कोई शक नहीं है और मैरा हमेशा ब्लेसिंग उनके लिए रहेगा तैंकी एक सरी फिल्म कल जो कल इसका टेलर लॉंचिंग का तो वहां पर अंजना शिंग जी आई थी पावर स्टार पवंध चिं और आपको गानों में भी दिखती हैं कि इल्बम में कितने हीट हैं वो कुछ सुटिंग उनका चल रहा था कहीं पता चला यूपी में हैं कहीं तो किसी कारण वस वो नहीं आए व्यस्ता के कारण लेकिन वो मिस जुरू कर रही होंगी पार्टी को और हम लोग मेरा शिरवाद ब्लेसिंग हमें से उनके साथ है और आगे भी पिक्चर उनके साथ भी करेंगे तो कल का जो टेलर लांचिंग था उसमें डिमपल सिंग जी नहीं आप आई क्योंकि वो सुटिंग में बीजी थी तो आज जो हमारे साथ थे सक्स राम सर्मा जी थे जो कि भोजपुरी के प्र और असीरबात दीजे और सर को भी खूब सारा प्यार और असीरबात दीजे और कुछ कहना चाहिए जोड़ से सभी भोजपुरिया दर्सक से प्रातना करता हूं बिंति करता हूं मा बहन भाई सब सिनेमा घर में एक पारिवारिक फिल्म है और उसमें बच्चे जबान जो भ और इसलीज कर रहा हूं छट पुझा के अफसरकण और इसके बाद मैं विदेश में दिवाली के बाद में बिदेश में इसको रिवीज करूंगा रिख ऐसेंच कि लिए अपने पावर स्टार के लिए बहुत बहुत धन्यवाद मैं गौडी संकर आपको हर अप्टूडेट देते रहूंगा लीड निउस पर बहुत धन्यवाद